हाई फ्रेंड्स वेल्केम टू ग्यानियर दोस्तों आज अपन टाइफोइट के बारे में समझेंगे कि भाई कुछ लोगों का टाइफोइट ठीक क्यों नहीं होता एक साल में चार-पांच बार तो उनको टाइफोइट हो जाता अगर आप डॉक्टर हैं तो आपको ऐसी प्र टाइफोइड कोई नई समस्य नहीं है काफी लोगों को होती रहती है और बहुत पुराने समय से होती आई ही दिकना मोती जरा जैसे बिसिकली कहते हैं साल्मोनेला टाइफी एक बैक्टेरिया होता है उसके इंफेक्शन की बज़ए से हमारे सरी में बीमारी होती है टाइफ ट्रीटमेंट नहीं लेते हैं वह असे होता है टाइफोइड का और मैंने कई वीडियो गारा ही है यस पर फश्री आफना नहीं देख लेना और होता क्या है यहां पर दोस्तों टाइफोइड की जहाच के लिए जो क्यों बहुत दीटेल में वीडियो बनाए है हमने आप सर्च कर सकते हैं यूट्यूब पर बिडाल टेस्ट ग्यानियर या मैं लिंक दे दूँगा तो आप बिडाल टेस्ट को पढ़ना सीख जाएंगे तो होता किया है दोस्तों बिडाल जो जांच होती है एक complete जाच नहीं होती है एक authenticate टेस्ट नहीं होता है टाइफॉइट के लिए क्योंकि बिडाल जो होता है वो वेसिकली एक एंटीबोडी टेस्ट होता है कि आपके सरीर में कोई बीमारी होगी तो उसके कुछ दिन बाद आपके सरीर में कुछ एंटीबोडी बन जाती है तो उ तो कई वर क्या होता है कि बिडाल टेस्ट पोजिटिव इसलिए आता है क्योंकि यह एंटीबोडी में रह जाती है तो कई लोग खुद से ही जाकर जाच कराती है और फिर देखकर घबरा जाते हैं कि हमने ट्रीटमेंट लेया चारवाज दिन इंजेक्शन लगवाई तो बिडाल अपने आप में complete जाच नहीं माने जाती है तो अपकर एक क्या टाइफोड की जाच कैसे complete की जाएगी कैसे पता चले एककुरेट की एक टाइफोड है या नहीं तो ब्लेड कल्चर और यूरिन कल्चर यह दो जाच होती है दोस्तों इनको किया जा सकता है में आ जाता है तो अगर आपको ऐसा डाउट हो रहा है बारवार कि व्यक्ति का आप इलाज करें जा रहे हैं और उसका बिलाल पॉजिटिव रहा है तो इसे आपको बहुत हत्तक सपोर्ट मिलेगा अन्नेसरी आप दवाईया नहीं देंगे और अन्नेसरी आप दवाईया नही लाइक किया करें और अगर आप हमारे चैनल बुद नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करने में कंजू सी नाकर क्योंकि आप एक सब्सक्राइब के दोस्तों और आप ही के दिमांड पर वीडियो लेकर आता हूं तो मुझे मोटिवेशन मिलता था प्लीस दू सब्सक्राइ झाल झाल